हाँ तो भाई कौन बोल रहा था कि आजकल लोग थिएटर में मूवी देखने नहीं जा रहे हैं? भाई कंटेंट ऐसा बनाओ कि पब्लिक खुद को रोक ही ना पाए मूवी देखने के लिए। लोग भाग भाग के जाएं थिएटर में उस कंटेंट को दोबारा देखने के लिए। सिर्फ तीन दिन में डेढ़ सौ करोड़ पार, ये है भाई stree2 का पावर। अब बोल के दिखाओ कि लोग थिएटर में मूवी देखने नहीं जा रहे हैं। भाई अगर कंटेंट जबरदस्त हुआ ना, लोगों को फर्क नहीं पड़ता कि कौन क्या बोल रहा है, उनको बस मूवी देखना है। बट इंटरेस्टिंग बात यह है कि stree2 के ग्रैंड सक्सेस के बाद अब पूरे horrorcomedyuniverse को ये इफेक्ट करने वाली है, क्योंकि पब्लिक अब इस यूनिवर्स को बहुत ही ज्यादा सीरियसली लेने वाली है। क्योंकि यार मूवी का जो कॉन्सेप्ट है और वो किस तरीके से अपने सारे मूवीज को कनेक्ट करके हमारे सामने डिलीवर कर रही है और अपने फ्यूचर प्लानिंग्स को लेके, अपने फ्यूचर मूवीज को लेके जो टीज करके जा रही है हमें, भाई कोई नासमझ ही होगा जो इस यूनिवर्स को इग्नोर कर दे। क्या ही बेहतरीन कमबैक किया है भाई अक्षय कुमार ने अपने कैमियो से ही। उनके कैरेक्टर को देख के ऐसा लग रहा है कि भाई ये इस यूनिवर्स में एक बहुत ही बड़े विलेन का रोल प्ले करने वाले हैं। आप बोल सकते हो एक मेन विलेन का रोल प्ले करेंगे वो। और मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि स्टार्टिंग में तो अक्षय कुमार के पास कोई भी पावर्स नहीं है, लेकिन जैसे जैसे इस यूनिवर्स में और भी ज्यादा मूवीज आती जाएंगी और भी ज्यादा मूवीज का सीक्वल आते जाएगा, उन मूवीज एंड सीक्वल्स के जो विलेंस हो गए उनके पावर भी अक्षय कुमार एब्जॉर्ब कर लेंगे। और जब अक्षय कुमार का सेपरेट मूवी आएगा, उनका जो क्रॉसओवर होगा उन सारे हीरोज के साथ, तब उन सबको पता चलेगा कि नहीं भाई अक्षय कुमार तो भाई हमें बेवकूफ बना रहे थे, वो हमारा इस्तेमाल कर रहे थे। और तब हमें देखने को मिलेगा इस यूनिवर्स का सबसे बड़ा वॉर, यानी कि बोल सकते हो मार्वल के तरह ही infinity and end game level का वॉर आपको देखने को मिलेगा इस यूनिवर्स में। भाई ये क्लियर हो चुका है कि अक्षय कुमार जैसे टैलेंटेड एक्टर को मेकर्स बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे बस एक ही मूवी के लिए। वो अक्षय कुमार को इस चालाकी से वो बिल्ड करेंगे ना अपने हर एक मूवी में, आप लोगों को भनक तक नहीं लगेगा कि कब मेकर्स ने अक्षय कुमार को इस यूनिवर्स का सबसे बड़ा विलेन बना दिया है। लेकिन अगर इतना बड़ा विलेन को वो एस्टेब्लिश कर रहे हैं तो भाई उस विलेन के टक्कर का हीरो को भी तो वो एस्टेब्लिश करेंगे ना। ऐसा तो नहीं होगा ना भाई कि विलेन सबसे ज्यादा पावरफुल है और हमारे हीरोज के पास पावर ग्राउंड लेवल का हो, ये तो कुछ कंपैरिजन तो हो ही नहीं सकता ना। लेकिन stree2 में आपको सबसे बड़ा हीरो और उसका पावर के बारे में बताया गया है और वो हीरो है भाई हमारा विकी। स्त्री 1 हो या फिर stree2 हो, shraddhakapoor ने हमेशा विकी को बस यही बोला है कि वो अपने पावर को पहचाने, अपने पावर को अंडर एस्टिमेट ना करे, क्योंकि उसके पास सबसे पावरफुल एंड यूनिक पावर है, जो कि हमें मूवी बाय मूवी हमें उसके पावर लेवल के बारे में पता भी चलेगा। जैसे कि फर्स्ट पार्ट में हमें उसका कोई भी मैजिकल पावर देखने को नहीं मिला और साथ ही साथ stree2 में भी हमें उसका कोई भी मैजिक या पावर देखने को नहीं मिला। लेकिन मूवी जैसे एंड होती है, विकी का बॉडी एक पावर सोर्स को एब्जॉर्ब कर लेता है अपने बॉडी के अंदर। और कहीं ना कहीं मुझे ये लग रहा है कि आगे जाके बीके के पास भी कोई मैजिकल या मिस्टिकल पावर हो सकता है, जो कि इस सरकटे को एंड गेम जैसे वॉर में हराने के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है। और ऊपर से तो भाई हमारी shraddhakapoor तो है ही, ऊपर से स्त्री भी है, भेड़िया भी है, और आगे जाके भाई ड्रैकुला भी होने वाला है जो कि पेसाज वैम्पायर होने वाला है, और उसका भी हिंट्स आपको इस मूवी के सेकंड पोस्ट क्रेडिट सीन में देखने को मिल ही जाता है। और मेरे अकॉर्डिंग वरुण धवन का कैरेक्टर वास्कर पहले से ही दिल्ली जाके उस वैम्पायर का सामना कर चुका है, नहीं तो वो क्यों बोलता कि मुझे दोबारा दिल्ली नहीं जाना है, क्योंकि वो वहां वापस आ चुका है। और वो जो है पूरा का पूरा खून चूस लेता है, जिसका ये मतलब बनता है कि वरुण धवन का सामना उस वैम्पायर से पहले ही हो चुका है और कहीं ना कहीं वो वैम्पायर से हार के वापस आ गया या फिर डर के वापस आ चुका है। और इसी एक लाइन से हमें पता चलता है कि आगे की मूवी जो वैम्पायर की आने वाली है वो कितनी ज्यादा डार्क होने वाली है। और मेरे अकॉर्डिंग भाई वैम्पायर की जो मूवी आने वाली है आयुष्मान खुराना के साथ दी वैम्पायर्स ऑफ विजयनगर में, इस मूवी का स्टोरी लाइन ना थोड़ा बहुत तो डार्क होना ही चाहिए, क्योंकि यार इस मूवी का स्टोरी लाइन थोड़ा सा सीरियस होना ही चाहिए, क्योंकि भाई वैम्पायर्स की जो हिस्ट्री है, जो उनका कल्चर है, वो बहुत ही ज्यादा वर्स्ट है और बहुत ही ज्यादा डरावनी है। सो I think कि मूवी के मेकर्स एंड इसके डायरेक्टर इस मूवी की स्टोरी लाइन को थोड़ा बहुत तो डार्क रखेंगे ही। पर यार एक सवाल ये भी आता है कि आयुष्मान खुराना की जो ये मूवी आने वाली है दी वैम्पायर्स ऑफ विजयनगर, इस मूवी के अंदर जो उनका कैरेक्टर दिखाया जाएगा, क्या वो एक नेगेटिव रोल होगा या फिर एक पॉजिटिव रोल होगा या फिर एक एंटी हीरो होगा मोर्बियस की तरह? सोनी का जो वो एंटी हीरो वाला कॉन्सेप्ट है, Venom, Morbius, Kraven the Hunter और ऊपर से हमारे मार्वल की डेडपूल की तरह ही एक एंटी हीरो। आपको क्या लगता है वैम्पायर को कौन से एंगल में दिखाना चाहिए, एक नेगेटिव रोल में या फिर एक पॉजिटिव रोल में? ऑब्वियसली बात है कि भाई मेकर्स एक यूनिवर्स बिल्ड कर रहे हैं और ऊपर से आयुष्मान खुराना है तो भाई एक एंटी हीरो तो नहीं दिखा सकते, एक पॉजिटिव रोल में तो दिखाएंगे ही दिखाएंगे। पर यार मेरे अकॉर्डिंग एक एंटी हीरो तो बनता ही है भाई डेडपूल के तरह ही पूरा आर रेटेड फनी टाइप का, क्योंकि यार सारे कैरेक्टर एंड दानव तो अच्छे नहीं हो सकते हैं ना, कुछ तो बुरे और अच्छे भी होते हैं या फिर कुछ बुरे भी होते हैं, और विलेन तो भाई अक्षय कुमार है ही। तो मुझे नहीं लगता कि मेकर्स को एक हीरो के रोल में दिखाना चाहिए या फिर एक विलेन के रोल पे। मैं चाहता हूं कि मेकर्स वैम्पायर को एज ए एंटी हीरो के रोल में दिखाएं। पर यार आपको क्या लगता है आयुष्मान खुराना को एज ए पॉजिटिव रोल में दिखाना चाहिए, नेगेटिव रोल में दिखाना चाहिए या फिर एक एंटी हीरो के रोल में दिखाना चाहिए? और इस यूनिवर्स को लेके आपका क्या थॉट है, ये यूनिवर्स कितनी ज्यादा एक्सपेंड हो सकती है आगे जाके, और क्या ये यूनिवर्स लोकेश सिनेमैटिक यूनिवर्स को और हमारे मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स को टक्कर दे पाएगी स्टोरी लाइन के मामले में, विजन के मामले में, कॉन्सेप्ट के मामले में? और क्या ये यूनिवर्स इंडिया में सबसे बेस्ट horrorcomedyuniverse की पहचान बन पाएगी? आपको क्या लगता है भाई, कमेंट बॉक्स में मेंशन करके जरूरी बताना। और अगर आपको इस video से रिलेटेड या फिर इस यूनिवर्स से रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन हो या फिर कोई क्वेरी हो या फिर कोई डिस्कशन करना हो तो आप मुझे सीधा का सीधा इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हैं। और ऐसी इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियो के लिए वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यार मिलते हैं आप लोगों से अपने next interesting and amazing video पे, तब तक बने रहिए हमारे साथ EB Explained में।